आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल भी एचु वर्ल में आज हम आपको बताने जा रहे हैं हाव टु क्रेक भी एचु इंट्रेंस एक्जाम एमेड वैसे तो आपको बता दें कि यह में मास्टर्स के बहुत सारे कोर्स होते हैं बहुत सारे प्रोफेशनल कोर्स इत् सुलब हैं आप आसानी सेनेक कर सकते हैं तो में हिस्ट्री सोश्यालजी इकानोमिक्स पॉलिटिकल साइंस साइकोलजी और इसके साथ साथ है आई यार डियम इंटीग्रेटेड रूरल डेवल्लप्मेंट और मैनेजमेंट और दूसरा है मास्टर आफ सोशल वर्क MSW तिसरा इंट्रोफोलोजी में इंट्रोफोलोजी और मालवी सेंटर आप पीस अंडिसर्च एमसीपी आपको बताएंगे कि एलिजबिल्टी क्राटेरिया क्या है एमें के लिए आप विभिन सब्जेक्ट से एमें करना चाहते हैं उसके लिए आपको चाहिए क्या फार्म बरने के लिए तो पहला विशेष्च क्राटेरिया है वो यह है कि बैचलर डिग्री इन्रेलेटट स watching आपका 10 प्लस 2 प्लस 3 यह होना चाहिए और एक और criteria है वो यह है कि minimum 50% marks आपका होना चाहिए जैसे कि आपको political science में MA करना है तो आपका जो BA है BA course है उसमें आपका bachelor में political science होना चाहिए course अबजेक्टों में और यदि honors हो तो और अच्छा है तो यह minimum eligibility criteria है और इसके अलावा अगर आपको और विश्टरत जानकारी चाहिए बहुत सी चीजे हैं तो आप www.bhuonline.in में आप pet notification में देख सकते हैं मित्रों अब हम बात कर लेते हैं total number आप seats की कि हर एक विशे में लगवग कितनी seat होती है यह जानना बहुत आवस्ट्रक है तो आपको बता दें कि जनरली 80 seat प्रतेक सब्जेक्ट में लगवग लगवग होती हैं और इस 80 seat में कुछ बहु कोटा होता है रिजर्वेशन सेम है जैसे हर जगह है तो इसलिए आप इसको 50 seat मानके चलिए और बढ़ियां से तैयरी करिए और और बात बता दें कि जेंडर के अधार पर कोई रिजर्वेशन नहीं है कोई लड़की है लड़का है सामान जैसे जो क्वालिफाई करेगा और दूसरा चीज है कि हास्टल के लिए आपको कितना seat है तो लगवग प्रतेक सब्जेक्ट में 40 seat हास्टल में है तो लगवग आपको 50 50 रेंट तक चाहिए हास्टल लेने के लिए में इंट्रेंस के क्रम में अब बात करते हैं एक्जाम पैटर्न की तो सबसे पहले बता दें कि कुश्चन कितना आता है तो टूटल नम्मर आप कुश्चन 120 अब पूछता है इसके पिछली इसके पहले एक्सु कुश्च तो एक्सु भीस कूश्चन 12 प्रतिक प्रस्मन थीन नम्मर का होता है तो तीनसो साथ नम्मर का टोटल कुश्चन पेपर होता है इसके लिए टायम आपको टायम लिमिट दो गंटे है दोगंटे पर याद तो जात ego त्लेसक्ते हरSeal साथ साथ निगेटिव मार्किंग भी है निगेटिव मार्किंग एक तीन की है अर्था एक प्रस्ण आपका तीन नंबर का है तो एक प्रस्ण गलत होने पर एक नंबर काटा जाएगा अर्था तीन प्रस्ण आपके यदि गलत होते हैं तो एक प्रस्ण आपका सही कट जाएग तो दो मंथ परियाप्त है, दो मंथ अगर आप ब्येच्च इंट्रेंस के लिए देते हैं, तो मेरा विश्वास है कि आप कोई भी रहें का प्राप्ट कर सकते हैं, तो दो मंथ परियाप्त है, आप अभी से डट जाईए, फ़र्मा गया है, भर दीजिए, और इसके आगे बा इंट्रेंस उस विशय के पुराने 5 साल के पेपर आप जरूर देख लें, क्यूंकि उससे लगभग 20 से 25 कुष्चन आपको सीधे मिलेंगे, सीधे के सीधे मिलेंगे, और इसके साथ-साथ आपको अनुभो भी होगा कि पूछता कहां से है, क्या पूछता है, किन-किन तो यह आपको नालेज हो जाएगा, दूसरा जो है NCRT, जिस विशय का आप देने जा रहे हैं MA इंट्रेंस, उस विशय के 10-12 जो NCRT भूख है, वो बेसिक है, आप उसे पढ़ लिजिए, कंसेप्चुल कुष्चन आपको उसे हल हो जाएगा, दूसरा जो सबसे और भी महत पूर्ण चीज है, वो BHU Graduation Slaves है, जिस विशय का आप देने जा रहे हैं MA इंट्रेंस, उसी विशय का Graduation का Slaves क्या है, यह आप जरूर देख लें, गूगल पे नेट पे आपको उपलब्ध है, BHU का Slaves, वो आप जरूर देख लें, और इस Slaves को आप 15-20 दिन में, 25 दिन में खत्म कर सकते हैं, क्योंकि आप जिस विशय का देने जा रहे हैं, आपने Graduation में उसे पढ़ा हुआ है, तो यह आप जरूर देख लें, क्योंकि Graduation के Slaves के आधार पर ही MA का प्रविस्परिच्छा बनता है, दूसरा, किरन पब्लिकेशन, यह आजकल बहुत आ रहा है, स्चोयल जी की, Political Science, Public Aid, इत्यादी सब निकाल रहा है, तो आप इनको इसको खरीद लें, और छोटी सी बुक होती है, उसमें सारा सब कुछ दिया रहता है, आप इससे पढ़ेंगे, तो मेरा विश्वा से इससे आपको 120 में कम से कम 50 कुश्चन मिलेगा, दूसरा, स्चोयल जी का, इसी तरह तमाम सरे निकालता है, तो आप इसके भी देख सकते हैं, और इसके साथ-साथ, जो भी एचु ग्रेजुएशन स्लेबस है, इस स्लेबस में नीचे कुछ बुक्स रिक्मंडेट हैं, उन बुक्स में कुछ अच्छी बुक्स हैं, आप सलाह ले सकते हैं, कमेंट बाक्स में पूछ सकते हैं, कि ये बुक्स अच्छी रहे गी या नहीं, तो आप इससे जो पुष्टके हैं, उससे बाजार से लेकर कि आप उन्हें पढ़ सकते हैं, और जो भी आपको इस भी से में समझ से आप स्टेडी मैटेरियल में, आपको जो चाहिए, ज तो कटाफ से पहले में बात कर लेता हूं कि अप्लिकेंट लगभग कितने आते हैं, तो अलग-अलग विशे में अलग-अलग संख्या है, लोगों की फर्म भरने की, लगभग 10,000 आपको हर विशे में फर्म आता है, तो ऐससा आप सोच के आईए, कि आपको 10,000 को काटना है और टाप 50 में जगे बनानी है, तो कोई कठिन नहीं है, दो महिने परियाप थे, आप तहरी में लग जाईए, और कटाफ की बात करें, तो टोटल 360 नंबर का आपका अब हो रहा है, आपका प्रवेश्वरीच्छा, तो 220 प्लस अलग-अलग विशे में अलग-अलग कटाफ जाती है, प्रस्म सरल और कठिन होने के अधार पर हर वर्स कटाफ उपर नीचे भी होती है, लेकिन आप 220 प्लस जेनरल है, तो 220 प्लस तोंच के आपके आईए, और आप यहां पर अडिमिसन लेजिए, और OVC, 190-200, के आस-पास आप प्लस तोंच करके आईए, अगर आप OV OVC करते हैं, तो आपका यहां प्रवेश निश्चित मांगे, और SCSD, 170, 170 आईए, तो आपका यहां प्रवेश परिच्छा आपका निश्चित है, तो यह कटाफ है, तो जो आपको सुचना देनी थी, हमने MA के विशे में दिया, और भी बहुत सारे विशे होते हैं, कुछ छ जानना है, या डालना है, तो आप कमेंट बाक्स में कर सकते हैं, और अभी तक आपने सस्क्राइब ना किया हो, तो चैनल सस्क्राइब कर लिजे, और मैं अपने बारेंग बता दू, मैं महें महेंदर पांडे, पराइस ना तक वती वर्ष सोशल जी से हूँ मैं, और आपको बहुत बहुत सुब कामना है, आप फर्म भरिये, और जो भी समस्या आप कमेंट बाक्स में जरूर पूछिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, धन्यवाद,